श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों 16 अप्रैल को आज के दिन बहुत बड़ा योग बना हुआ है। आज चैत पूर्णमासी है और रात को चंद्रमा के दर्शन करते हुए आपको दो शब्द बोल देने हैं, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पूर्णमासी के दिन चंद्रमा के दर्शन करना बेहद ही शुभ माना जाता है। पूर्णमासी के दिन जो व्यक्ति चंद्रमा के दर्शन करते हुए अपनी इच्छा बोलते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। चैत पूर्णमासी के दिन सात राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है, भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है। भगवान कृष्ण की पूजा करने से हमारे सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। भगवान की पूजा करने से हमारे कार्यों में आ रही रुकावटें, व्याधाएँ दूर हो जाती हैं। भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जो इच्छा हम भगवान के सामने बोलते हैं, वह मनोकामना जल्दी जल्दी पूरी हो जाती है। इस दिन आप सुबह भगवान की पूजा करें, कथा करें, भगवान शिव की पूजा करें। साथ ही इस दिन गौ माता की पूजा का भी विशेष महत्व होता है और आज के दिन हनुमान जी की पूजा का भी विशेष महत्व है। शाम के समय हनुमान जी का चोला चढ़ाएँ, हनुमान जी के सामने दीपक जलाएँ, अपनी इच्छा बोलें और हनुमान चालीसा का वहाँ पर पाठ करें बैठ करके। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, पूर्णमासी की रात को चंद्रमा को देखते हुए ओम चंद्र देवताभ्य नमः, ओम चंद्र देवाय नमः आदि मंत्रों का जाप आपको करना है, सिर्फ़ इतना बोलना है और वहाँ पर आपको कुछ नैवेद्य प्रसाद भी खा लेना है। ऐसा करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पूर्णमासी के दिन पीपल वृक्ष की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। तो पूर्णमासी के दिन एक एक उपाय का विशेष महत्व होता है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, मीन राशि, ये राशियाँ इस दिन बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। सभी राशि वाले ये उपाय ज़रूर करें। साथ ही भगवान के सामने दीपक जला करके उसमें दो लौंग ज़रूर डालें। देखने वाले ये साधारण से उपाय बहुत प्रभावशाली होते हैं और हर मनोकामना पूरी होती है, हर दोष दूर होते हैं। जय श्री कृष्ण।